नमस्कार, next9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं किरण यादव। आज की इस रिपोर्ट में हम बात करेंगे कि कैसे आदित्य ठाकरे जो तम, तमाम बागी विधायक है, चालीस बागी विधायक जो कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ बागी तेवर दिखाकर, उद्धव ठाकरे के से बागी तेवर दिखाकर एकनाथ शिंदे के पास चले गए थे, इन तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे कि कैसे आदित्य ठाकरे की बातचीत लगातार हो रही है उन बागी विधायकों के साथ। देखिए, जो चालीस बागी विधायक थे उन लोगों ने एकनाथ शिंदे का साथ दिया था। उसके बाद शिवसेना के दो धड़े हो गए थे, यानी कि एक उद्धव ठाकरे और दूसरा एकनाथ शिंदे। और उसके बाद जो सत्ता महाविकास अघाड़ी सरकार थी वो गिर गई थी और फिर ई डी की सरकार बन गई थी। ई डी की सरकार मतलब एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की सरकार बन गई थी। उसके बाद हम देखिए, अगर बात करें राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं खूब जोर पकड़ रही है कि जो चालीस बागी विधायक आए थे अब उनकी दोबारा से मातोश्री में वापसी हो सकती है। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि देखिए लगातार उन बागी विधायकों की तरफ से अब एकनाथ शिंदे को भी तेवर दिखाए जा रहे हैं और चर्चाएं खूब जोर पकड़ रही है कि जो वो चालीस बागी विधायक थे उनको जो वो डिपार्टमेंट्स चाहते थे, जो डिपार्टमेंट्स उन्हें उद्धव ठाकरे के पास रहते हुए नहीं मिल रहे थे, वो इसी लालच से एकनाथ शिंदे के साथ आए थे कि उन्हें वो जो भी डिपार्टमेंट्स चाहिए अब वो उन्हें एकनाथ शिंदे के साथ मिल सकते थे। लेकिन महाराष्ट्र में पहला कैबिनेट विस्तार हुआ, उसके बाद तमाम विधायकों की तरफ से नाराजगी जग जाहिर हुई क्योंकि उन लोगों को डिपार्टमेंट्स अच्छे नहीं मिले थे, अच्छे उनकी तरफ से कैबिनेट उन्हें मंत्री नहीं बनाया गया था। उसके बाद ये कहा गया कि दूसरा तब कैबिनेट विस्तार होगा तब उन्हें मंत्री पद की शपथ दिलाई जाएगी और उन्हें अच्छा कैबिनेट दिलाया जाएगा। लेकिन अब ऐसे में जो तमाम बागी विधायक हैं उनकी तरफ से यही उम्मीद जताई जा रही है कि जैसे ही दूसरा कैबिनेट विस्तार हो फिर उनकी तरफ से ये देखा जाएगा कि उन्हें कौन सा मलाईदार डिपार्टमेंट मिलता है। क्योंकि देखिए, अगर हम बात करें ई डी सरकार की, एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस सरकार की, तो देवेंद्र फडणवीस के भी तमाम ऐसे विधायक हैं, उनकी तरफ से भी ये चाह की जा रही है कि उन्हें अच्छा डिपार्टमेंट मिले। तो इस बीच ये अब जो चर्चा है ये खूब जोर पकड़ रही है कि आदित्य ठाकरे अब इस जो फूट पड़ती हुई नजर आ रही है उन तमाम विधायकों में, एकनाथ शिंदे के भी जितने तमाम विधायक हैं और देवेंद्र फडणवीस के भी जितने भी तमाम विधायक हैं, उनके बीच में जो फूट पड़ती हुई नजर आ रही है उसका फायदा उठा सकते हैं आदित्य ठाकरे। आदित्य ठाकरे लगातार उन विधायकों से सिर्फ एक ही बात बोल रहे हैं कि उनकी मातोश्री में वापसी हो सकती है, मातोश्री के दरवाजे उन तमाम विधायकों के लिए और सभी के लिए खुले हुए हैं। तो ऐसे में आने वाले समय में देखना दिलचस्प होगा कि क्या जो चालीस बागी विधायक आए थे क्या उनकी एक बार फिर घर वापसी हो सकती है, मातोश्री में वो एक बार फिर जा सकते हैं। ये आने वाले समय में देखना बहुत ही ज्यादा दिलचस्प होगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next nine news. धन्यवाद।